बीएचू में इफ्तार पार्टी विवाद अभी थावी नहीं था कि अब कैमपस की दिवारों पर देश विरोधियो जाती सूचक नारे लिखे जाने इसको लिखा खड़ो गया है जिसको लेकर नराज छात्रों को समझाने बुजाने और दिवार पर लिखे नारों पीच कमि कैमपस का महौल गरम दिखाए दिया है जिसके बाद बीएचू प्रिशाशन ने विवाद नारों को हटवाया और पूरे कैमपस में सेक्योर्टी बढ़ा दी है कि आ अगने बढ़ा एं सब्सक्राइब है कि अब बाद आ इन्टी है और उस खास चरचा पर हमारे संधी लखनौ से सिक्षा विद शुशी और लखनौ से समवादाता प्रदीप सिंग और साती जुडेंगे वरानाशी से निमेश राए सबसे पहले मैं लखनौ से सिक्षा विद सुशील दिवेदी जी पूरे हाल है कि राम नाव्मी से लेकर अप तक का जो महौल है वो पूरा महौल आप देख रहे हैं देश में किस तरह का एक अजीव सा वातावरन तयार हो गया है कि आखिर आज़ियों के लिए क्या सीच कर जाए है क्या देख रहे हैं पाट्रॉल किचन नीड है उसका दाम दो सो साट रुपए से उपर है आटा महंगा हो गया गरसोई गैस महंगी हो गई तमाम चीजे महंगी हो गई कराया भाला महंगा हो गया और इस वक्त हम ध्यान दे रहे हैं किस पर मजड़ित के बहार आप जो है जाकर के पोस्टर लगा दीजे पत्थर बाजी कर लीजे तमाम चीजे कर लीजे किस तरह के हम समाज को सीचना चाहते हैं आने वाली पीडियो को हम क्या देकर जाएंगे सुशील देख साथ मेरा है सवाल है आपने सही फर्माया कि दुनिया में समय बहुत ही कार का वैश्विक्स है आज विश्यू दिकी कगार पर देख और इंट्रे इसके साथ मेंटों के पीच में जो तनाव यूदी जो इसकी है कि प्रकार का एकोनॉमी का सिद्धान थे कि जब सप्लाई अब जाती है और डिमांड बह जाती है तो एक प्रकार का संतुलन पहरा हो जाता है तो उसकी वज़े से हम विश्यू नीबू के और भी जो परिशानिया लोगों को देखने को मिर रही है वो देख रहे हैं तीसरी जो हमारे समाज में एक प्रकार का जो पत किना ही नहीं बलकि ये पीड़ा हमारी आपकी दुखनी भी चाहिए मतलब मेरा कहने का ताथ पर ऐसा है कि हमारे आपके अंदर का जो नेतिक ग्यान जिसनेतिक चीजें हमें और आपको शिखाई जाती थी तो आज हम और आप लोग किताबी ग्यान प्राप्त कर रहे हैं और किताबी ग्यान प्राप्त करके हम लोग बिल्कुल मेटेनिकल काम कर रहे हैं पढ़ें लेखें बच्चों का ब्रेन वास कर दिया जा रहा है जो मास्टर डॉक्टरेट किये हुए हैं जिनका अपना खुद का विवेक होना चाहिए वो भी विवेक होके और किसी भी प्रकार की एक विशेज विचाएधारा से जुड़ कर और बिल्बादपूर काम को अंजान दे रहे हैं और इसके कारण ये हम और आप लोग जो तमाम पदिशानियां देख रहे हैं अलग-अलग धंग को हमें आपको देखने को में रही हैं और ये एक स्वस्त समाज का ये प्रकार के सूचक नहीं है इससे आगे चलके हम इस स्वस्त समाज की कल्पना नहीं कर सकते ये निश्य तौर्बा प्रदीप हमारे साथ जुड़े हुआ है प्रदीप आयोध्या में मजजित तोड़ी गई राम मंदर का सुप्रम कोर्ट के निर्मान दिया जा रहा है और भवे राम मंदर का निर्मान हो रहा है ऐसे में इस तरह लगाने में देखिए अनुच आपको बता दें कि अब बात कहिए उस बास से पूंटता सामयत हैं कि सहमा से आता हुए लोगों से सब मिल के आपस में तालमिल बना के आता है कि समाज के समय में इस्तिती देखा जाए तो सिर्फ लोगों को एक दूसरे अंदर द्वेश्च पैदा हो जा रहा है एक समाज के दूसरे समाज के कि कोई लिया देना नहीं हो रहा है किसी को यह दिक्कत अपने आपको कहीं न कहीं सरकार दोसी दिखाना है तो क्या कारण होगा कि दिखाने का सरकार कान व्योस्ता नहीं समाल पा रही है कोई नहीं है करना चाहिए लब कमक्षाद कहीं न कहीं सरकार फेल दिखाई तो के अलावा हुनी चहीं पढ़ाई नहीं कि कि किसी बजार में वहां आज को दूसर समाज गाली देरा दूसरा समाज प्रेंभा होना चाहिए किस तरह से हमाज देश में जो कल्चर समाज का कल्चर था वो कल्चर कहीं न कहीं दूर दिखाई दे रहा है अनुज जे बिल्कुल निमेश हमारे साथ जुड़े हुए निमेश बीएचू के अंदर क्या घटना हुई है जैसा कि आप कि घटना होना किस बात का संकेत है भी तो रमजान चल रहा है रमजान यदी खत्म होना तो क्या हम बीते दिनों एक मौलवी का एक बयान मुझे याद आ रहा है कि खत्म होने के बाद एक बड़ा नोलंद किया जाएगा हम कि इतने पवित्र दिनों कि इश्व की इबादत करता है ऐसे में इस तरह का महौल का जनरेट होना हुआ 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 है कि इस के बीरी ने बतारेी आने अब करी सिरी भी इस ही तरह के है और द्री — वह समसि और इन्टी पराता है लें को सांसी पराता है इस बड़ी अधर में वहां गये और उसकी वीजियो वायरम ही यह उसके शाट के भाएगे हंगामा उस दिन सभी थमा भी नहीं था कि दूसरे दिन ब्रामणों को फिर देश को तो यानि कि जाती वाद और धर्म की जो लड़ाई है वो विश्विद्यालय में दो तीन दिनों से देखने को आज माहौल सांथ है कल साम को हनुमान चलिशा का पार्ट हुआ गेट पर तो यह तस्वीरें बता रही हैं कि हमारे विश्विद्यालय में जिस तरह का माहौल खड़ा किया जा रहा है मुकदमा दर्ज कराने की बात प्रसासन करता है हंगामा जब खड़ा हुआ तो जिला प्रसासन बना की बात कहा उसके बात दिवाद सांथ जरूर हुआ लेकिन आप म पीछे मूल हैं और उनको जरूर करके ऐसे लोगों को भी कि निकाला जाएगा तब तक आपको इस तरह की घटना आप याद करिए कि बात बना सिंद्री नोस्ती में जब कुछ चांसलर आता है तो उसके आने के तीन से च्छे में को यह जड़ग जाले में जो इस तरह की पर आयोजित करता रहता है और उसके पढ़ने वाले बच्चे आते हैं जीवन तो खराख माइंड वास भी करते हैं जाती के नाम पर ऐसी गाली गलोज दिवालों पर करते हैं आगजनी करते हैं हिंसा की ट्रेनिंग लेते हैं विस्विद्यालों में यह एक ऐसी बात है जिस पर हमारी सरकार को समाज को भी यह देखना होगा कि आखिर हमारे सिक्षन सस्तानों के भीतर चल क्या रहा है और अगर दोसी के रूप में बच्चे सड़कों पर दिखाई देते हैं तो क्या वास्तों में बच्चे ही दोसी है या उनको उस तरह की ट्रेनिंग देले माने उन उशीर जी आप सिक्षा विद हैं जाहर तोर पर सिक्षा से जुड़े हुए हैं आपके साथ मैं एक अपनी व्यक्तिकची शेयर करना चाहूंगा जब मैं तीसरी क्लास में आया जब मैं तीसरी क्लास में था बहुत छोटा था तब तीसरी क्लास में पहला दोहा हमें पढ़ मार्च गई है एक मार्च को उसका एड्मिशन हुआ है नर्सरी क्लास में सुशील दिधान दीजेगा सर साड़े चार जार बुक्स मैंने खरीदी उन बुक्स को मैंने खोल के देखा नैतिकता का कहीं कोई पार्थ नहीं था केवल हमारे वक्त में पढ़ाय जाता था राम नही कि मां है की सिक्षा हो गई है जो जो को पैसा कमाई का मशीन बना रही है नैतिकता का एक बीपार्ट नहीं दे रही है और यही कारण है मां जिस तरफ अग्रसरिद हो रहा है आपने कुछ सहीं कहा आज किसी से पुछा जाता है तो वह यहीं कहता है कि पैसा कमाना के लिए कर गुजाएने की वह मतलब हद तक जाता है चाहिए वो गलत राज़ नहीं कई उदाहां देखने की जिसमें युवा वर्क खुद में मैतिक मूलियों को कितना गिरा चुकी है और दुख तो इस बात तो होता है कि सिस्टाचार संसकार वा नहतिकता की यह पेंचान जो हमारे वो धीरे होती जा रही है और जैसा क्योंकि युवा पीड़ी तो पागल हाती की तरह नहतिकताव और संसकारों को भुला कर पुचल कर अपने रास्ते में आने वाली हर चीज को रौनते हुए चला जा रहा है यह ख़वर है कि जब भी वह जमीन पर गिरेंगे तब क्या हाल होगा यह सिर्फ नहतिक मूरियों की कमी के कारण हो रहा है और दूसरी बात जो आपने आज कहीं हमारी किताबों में टॉम हैरी चिंचैन या जो भी यह गेम या इस पिकार के पात्रों के बारे में बच्चों को ज्यादा ग्यान है और हमारे जो परंपरा थी जो हमारे देश के जो एक अठुली अव्यक्तित थे उनके बारे में हमारे बच्चे नहीं जान पा रहे इसके लिए रास्ती सिक्षा नीती आपको पता ही है कि धीरे धीरे करके लगबाग सारे देश में अब करके वो जो रस निकला जो अमरिक वो हमें और आपको देखने को मिलेगा भविस्थ में हम और आप ऐसी सिक्षा नीती को देख पाएंगी बच्चों विद्यायतियों को हमारे एक अधार भूत जो है जो हमारी संस्किति और देख दुनिया में हमारे देख का जो अच्छी आपते हैं अच्छे गुश्ट दुनिया के कोने क्योंने में फेलाने में सफल उपाएंगे लेकिन हमारी आपकी भी जिन्मेवारी है क्योंकि आज चलिए बच्चा पांच या च्छे घंटे रहता है इसके बाद बच्चा घराएंगे पर हम और आप माता और पिटा की रूप में पेरेंट्स की रूप में अग्लावक की रूप में आप देखिये और देखिये तो वो गुन आप अपने मोबाइल में बैस्ते हैं आपके अब बैस्ते बच्चा अपना पढ़ाई कर रहा है हमें और आपको जो यह परकार का सूचना रूपी एक बुलबुला जो फूटा है जिसे हम कह सकते इन्फो डैमेक एक सब्द है उसमें कोई भी बच्चा पूरी तरह ग्यान प्राप्त कर लिए रहा है जो वास्टिक ग्यान है और वो ग्यान नहीं मिल रहा है उसकी बज़े से यह तमाम परिशानियां देखने को मिल रही और तो और हमारे बच्चों में वो इसके लिए नहीं कि तलाग और यही कारण नहीं है कि उन्होंने डिगरी तो हासिल कर ली लेकिन गहन अध्यान नहीं किया निश्चत तौर पर आप ठीक कर रहे हैं दिवेदी जी आप बिलकुल ठीक कर रहे हैं सराप सुशील जी बहराल मैं आज की घटना पे अयोध्या में हुई है उस्वा प्रिशाशन तक क्या करवाई की गई है और आगे क्या होगा दिखिए अरुज बता दें कि इस घटना पे सीधे सीधे परसासन सेक्टिव हो चुकी है और साथ लोगों का अब तक मुखारोपी के साथ साथ लोग गरफतार कर चुकी है इसके लावार चार लोगों की गरफतारी बाकी है जल्द से जल्द उनकी गरफतारी की जाएगी ये दावा है प्रशासन का पुलिस पूरी तरह से सारी टीमे उनकी लिगली हुई है करीब 11 टीमे निकाली गई है इस चार लोगों गरफतार करने के लिए इनकी मनसा पुरी तरह जादी हो पचान चुकी है ये लोग कबूल कर चुके हैं कि दंगा करने का मकसद था इनका दंगा करने का मकसद था इसी कारण इस घटना का अंजाम दिया था इनोंने और समुख आरोपी महेश सहीत साथ ग्रफतार हो चुके हैं अन्य फरार हैं जिनको एक नई दिसा दे सकें लोगों को बरगला सकें आपस में जगड़ा पैदा करें ताकि समाज में एक मैसे जाय की सरकार कानून व्योस्ता नहीं द्वार पा रही है जिसके कारण ये घटना को अंजाम दिया गया है इस तरह की घटना से लगातार कहीं ना कहीं अगर देखा हम भी कहा कि हैरी और टॉम्स की पढ़ा पढ़ाई की बात किया आपने तो कहीं ना कहीं हम भी समाज पूरा दोसी है क्योंकि सभी लोग एक पढ़ाई के लिए यूपी बोर्ट जैसी पढ़ाई को शोड़के हम इंगलिस मीडियम को अच्छी पढ़ाई देने के चकर में हम अपना जो समय देने की बात हो रही है डिजिटल इंडिया की बात जो प्रधामंत्री जी कहते हैं डिजिटल इंडिया कहीं न कहीं सोचल मीडिया भी इसके लिए दोसी माना जाएगा समाज को बरगाने के लिए समाज को कहीं न कहीं दूतरी दिसा के तरफ लिए आज के किया होगा इनछे का इनके क्या मोह ओधा होगी कितना समझेंगे क्या ना समाज जो बनेगा वे दूसरे को देखना पसंद दी कर रहा है रहा है दूसरा समाच पहले समाच की और नफरत दिखाई दे रहा है अनुज जी जी आप पूरी खबर पर निगाह बनाए रखिये मैं एक राय लेलू निमेश की निमेश अब तक जो खटना क्रम हुआ है युनिवर्स्टी के अंदर उस पर अब तक प्रिशाशन ने क्या कुछ संग्यान लिया है देखिए प्रसाशन जीला प्रसाशन भी इस पर संग्यान ले चुका है और विस्विद्याला प्रसाशन की साथ में पुलिस कमिस्नरेट के साथ बैठक हुई है वारानसी की और यह तैह हुआ है कि इसके जो भी उकसाने वाले इस उपद्राव को लोग रहे हैं उनके खिला पुकदमा दर्ज नहीं हुआ है पुलिस की भी और प्रसाशन जीला प्रसाशन की भी जहां प्रशलित है आने वाले दिनों में देखने को मिलेगा लेकिन एक मूल बात मैं जरूर करना चाहूंगा जहां से आपने शुरू किया था कि हमारे सामने समस्याएं क्या हैं और हम क पुच्छन सनस्थानों की तरफ से और उसकी पनडिती है समाज में इस तरह की बैमनस्यता चाहे वो जाती के नाम पर हो धर्म के नाम पर टुकड़ों में बिस्विद्याले के अंदर कम्यूटी बंदी हुई है जाती-जाती के इसाब से और इसके दूसरी बात और बताओं इसकी कोई इन्वेस्टिगेशन, कोई जानकारी है न कोई नोटिस नहीं है, पॉलिटिक्स भी यही करते हैं, 6-6 महीन अपनी डूटी से गायब रहते हैं और राजनीतिक दलों से जुड़े हुए होते हैं, सिक्षा हमारी इस देश को गर्त में ले जा रही है, चाहे वो इन्वेस्टिज में मिलने वाली सिक्षा हो, हिंसा वहीं से देखने को मिल रही है अनुचा. ऐसी नीव डाल कर गए हैं कि यहां का बच्चा तरक्की तो करेगा, लेकिन देश को खुशहाल कैसे बनाना है, देश को खड़ा कैसे कर पाना है, यह उसके बसकी बात नहीं है, यह संभव नहीं है, और शायद यही चीज निमेशा चरितार्थ हो रही है, बहराल आप तीनो बहुत बहुत शुक्रिया, आप हमारे साथ जुड़े, निमेश, आप बाबा विश्वेशर नात की नगरी से हैं, असलिए आपको विशेश प्रणाम बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी लोगोंगा, तो आज के लिए बड़ी बहस में इतना ही, कल फिर हाजर होंगे, एक नए मुद्दे के साथ, एक नए जोश के साथ बड़ी बहस में, तब तक के लिए दीजे इजाज़त सहार अपनाम